अब देखो यार, अगर तुम लोगों ने अभी तक Aew के आज हुए डायनामाइट का मेन इवेंट नहीं देखा है तो गाइज मैं तुम लोग को बता दूं, Aew dynamite के मेन इवेंट के ऊपर केनी ओमेगा हमें Aew पर उनका रिटर्न करते हुए दिखाई देते गए, जहां पर Aew dynamite के मेन इवेंट के ऊपर केनी ओमेगा आज हमें व्हीलर यूता को फेस करते हुए दिखाई देते गए। और अगर बात करें यहाँ पर व्हीलर यूता और ओमेगा के इस मैच की, तो गाइज आज यहाँ पर इन दोनों के इस मैच के अंदर केनी ओमेगा की तरफ से हमें जबरदस्त परफॉर्मेंस देखने को मिली, जहां पर आज इन दोनों के इस मैच के तरफ से हमें केनी ओमेगा की तरफ से टर्मिनेटर we trigger और स्पाइक ड्राइव जैसे मूव देखने को मिले। और गाइज यहां पर इस मैच के अंदर करीबन पंद्रह मिनट के सॉलिड मैच के बाद मैच के एंडिंग मोमेंट के ऊपर Kenny Omega one wing angel के साथ इस मैच को जीतने ही वाले होते गए, तभी सडनली डॉन कैलिस रेफरी को डिस्ट्रैक्ट कर देते गए, जिसके बाद की Konosuke Takeshita ring में आके केनी ओमेगा के ऊपर अटैक कर देते गए। बट गाइज इसके बावजूद भी मैच के एंडिंग के ऊपर केनी ओमेगा उनका finisher one wing angel hit करते गए और गाइज केनी ओमेगा के वन विंग एंजल के साथ केनी ओमेगा इस मैच को जीत जाते गए, जहां पर मैच के ओवर होते ही डॉन कैलिस, Konosuke Takeshita और क्लोडियो कोस्टोंगली ये सभी रिंग में आकर ओमेगा पर अटैक करने लगते गए, जिसके बाद की हैंगमैन एडम पेज और यंग बक्स ये तीनों भी रिंग में आ जाते गए और गाइज ये तीनों केनी ओमेगा को सेव करते गए। बट गाइज शो के एंडिंग के ऊपर Hangman Adam Page Claudio Castagnoli पर अटैक करने ही वाले होते गए, तभी यहाँ पर डार्क ऑर्डर के मेंबर रिंग के अंदर आ जाते गए और गाइज इसके बाद डार्क ऑर्डर के मेंबर हैंगमैन एडम पेज को यहाँ पर क्लोडियो ने से रोक देते गए। और गाइज यहाँ पर डायनामाइट के एंडिंग के ऊपर आज हमें काफी सिनेमैटिक सिनेरियो देखने को मिला।